सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकॉन को दबाइए हमारी लेटेस्ट video सबसे पहले देखने के लिए।
Hello friends, I am Dr. Manish Prakash, Senior ENT Consultant and Head and Neck Cancer Surgeon at mayomhospital, Gurgaon. आज हम आप लोगों से बातचीत करेंगे loss of smell and taste के बारे में। loss of smell जिसको हम लोग कहते हैं anosmia और लॉस ऑफ टेस्ट जिसको हम लोग कहते हैं ageusia. आजकल सार्स covid19 के बाद बहुत सारे ऐसे patients आ रहे हैं जो loss of taste and loss of smell की कंप्लेन करते हैं। अक्सर इन patients में खाने के में बदबू आना, खाने की दुर्गंध फील होना, खाने की खुशबू नहीं आ पाने जैसे सिम्टम्स होते हैं। आइए तो जानते हैं इसके बारे में और डिटेल से। loss of smell या लॉस ऑफ टेस्ट, ये दोनों ही सेंसेशंस पेशेंट के लिए बहुत ही परेशानी वाले होते हैं। ऐसे कंडीशन में नॉर्मल चीज़ों की खुशबू नहीं आना या नॉर्मल चीज़ों की खुशबू बदल के आना या फिर नॉर्मल खाने की खुशबू में बदबू आना, इस तरह के सिम्टम्स होने लगते हैं। नाक में से खुशबू को कम आने के सिम्टम को हम कहते हैं hyposmia या खुशबू नहीं आने के सिम्टम को हम कहते हैं anosmia. अगर जो खाने की फ्रेगरेंस है वो बदल के आए, इसको हम लोग parosmia कहते हैं इस सेंसेशन को। और अगर खाने में से जली हुई खुशबू आए या सड़ी हुई खुशबू आए, इस चीज़ को हम लोग कहते हैं cacosmia. और ये एक बहुत ही कॉमन सिम्टम है जो कि सार्स covid19 के बाद रिकवर वाले patients में आ रहा है। जैसे कि आप लोग जानते हैं, सार्स covid19 हमारे नाक के ज़रिए शरीर में एंटर करता है और नाक में हमारा स्मेलिंग ऑर्गन होता है जिसको हम लोग ऑल्फैक्टरी ऑर्गन कहते हैं। ये हमारे नाक के ऊपर के हिस्से में होता है और यहाँ से वायरस सीधे हमारे ब्रेन में जा सकता है और ये वायरस हमारे ऑल्फैक्शन वाले सिस्टम को सूजिश कर देता है, जिसके वजह से हमारा loss of smell हो जाता है। ज़्यादातर patients में ये loss of smell टेम्परेरी हो सकता है, माने कि एक हफ्ते से दो हफ्ते के अंतराल पे बॉडी धीमे-धीमे इसको रिकवर करने लगती है। जैसे-जैसे ऑल्फैक्टरी ऑर्गन की सूजन कम हो जाती है, वैसे-वैसे इसका स्मेल सेंसेशन और टेस्ट सेंसेशन वापस आने लगता है। बहुत ऐसे मरीज़ हैं जिनमें ये सेंसेशन वापस नहीं आता और दो महीने, तीन महीने, छः महीने तक भी वो इस सिम्टम से परेशान रहते हैं और उनकी रोज़मर्रा की ज़िंदगी बहुत ही दूभर बन जाती है। आइए तो जानते हैं ऐसे patients जो हमारे पास ओपीडी में आते हैं उनको हम कैसे अप्रोच करते हैं।